हे एवरीवन, मैं हूं सुनील और स्वागत है आपका ecommerce with sunil channel के ऊपर। आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे फ्लिपकार्ट का एक जो नया अपडेट आया है minimum order quantity को लेके। तो क्या है ये फीचर, इसके बारे में जानेंगे, किस तरीके से इसको हम यूज़ कर सकते हैं और किस तरीके से हमारे Settlement वैल्यू को ये इफेक्ट करेगा, कैसे हमको ज़्यादा Settlement मिलेगा, इससे हम जानेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा, प्रोडक्ट कोई भी इंपॉर्टेंट पॉइंट आप यहाँ पे मिस ना करें। तो फ्लिपकार्ट के ऊपर स्पेशली अगर देखा जाए तो कोई भी प्रोडक्ट को अगर आप हंड्रेड से टू हंड्रेड के रेंज में अगर सेल करना चाहते हैं तो वहाँ पे जो आपको Settlement वैल्यू मिलता है काफ़ी श्रिंक हो जाता है, काफ़ी आपको नैरो मार्जिन में काम करना पड़ता है। अगर इस रेंज में कोई प्रोडक्ट आपका आपका कोई प्रोडक्ट जो कि कॉस्ट पड़ रहा है आपको पचास रुपया और आपका एम आर पी एक सौ पचास रुपया है, तो आप जब उसको लिस्ट करेंगे डेढ़ सौ रुपया में तो आप बेसिकली क्या करेंगे, आप Settlement वैल्यू अगर कैलकुलेट करेंगे तो वहाँ पे आपका तो नेगेटिव आ जाएगा या फिर जीरो आएगा ऑलमोस्ट। तो उस केस में क्या करते हैं, सभी सेलर्स शिपिंग चार्ज को बढ़ा देते हैं। जैसे मान लीजिए आप शिपिंग ऐड कर दिए फिफ्टी रुपीज़, सिक्सटी रुपीज़, लेकिन इस तरीके के लिस्टिंग्स अगर हम करते हैं शिपिंग इतना बढ़ा के तो उसमें सेल्स आने का चांसेस काफ़ी कम हो जाता है। तो इसके लिए फ्लिपकार्ट ने एक नया ऑप्शन दिया है सभी सेलर्स को, जिसमें कि हम minimum order quantity set कर पाएँ। तो आगे देखेंगे वीडियो में किस तरीके से उसको सेट करना है और क्या है एग्जैक्टली फीचर और किन किन वर्टिकल्स के लिए ये एप्लीकेबल है। So without further ado let's get started. तो सबसे पहले जैसे आप स्क्रीन में देख सकते हैं, यहाँ पे minimum order quantity option आप देख सकते हैं Settlement, इसका मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप डायरेक्टली वहाँ से पढ़ सकते हैं, पूरा डिटेल में इसमें लिखा हुआ है। तो पहले मैं आपको दिखाता हूँ प्रैक्टिकली कि Settlement वैल्यू किस तरीके से आप निकालते हैं, जो लोअर वैल्यू वाले प्रोडक्ट होते हैं उसका Settlement वैल्यू कितना आता है और किस तरीके से हम इसको इंप्रूव करेंगे एम ओ क्यू डाल के। तो एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे हम देखते हैं Settlement कैलकुलेटर में, तो हमारा एक प्रोडक्ट है फॉर एग्जाम्पल जिसका हमने लिस्टिंग प्राइस रखा है वन ट्वेंटी नाइन रुपीज़ और मैं इसके ऊपर शिपिंग चार्ज कर रहा हूँ forty seven, fifty rupees, fifty rupees national में, ठीक है। तो नेशनल में फिफ्टी रुपीज़ पड़ रहा है तो ये टोटल जो कॉस्ट आ जाएगा वन सेवेंटी नाइन रुपीज़ आ जाएगा कस्टमर को। तो इस केस में क्या होता है, मोस्टली कस्टमर हेजिटेट करते हैं खरीदने के लिए अगर लो वैल्यू का प्रोडक्ट है। आप सौ रुपये का प्रोडक्ट बेच रहे हैं, पचास रुपये उसमें शिपिंग ही लेंगे तो कोई ईजिली सेल कभी भी नहीं आएगा, ठीक है। ये सभी सेलर्स का मजबूरी है कि हमको यहाँ पे शिपिंग ऐड करना पड़ता है क्योंकि हमारा Settlement वैल्यू काफ़ी कम आता है। अगर यहाँ पे देखें तो बैंक Settlement वैल्यू मुझे एटी रुपीज़ मिल रहा है, मेरा प्रोडक्ट का प्राइस ही यहाँ पे फिफ्टी रुपीज़ है, right. One twenty nine plus मैं फिफ्टी रुपीज़ शिपिंग लगा के बेच रहा हूँ, तब मुझे जो Settlement मिल रहा है एटी रुपीज़ मिल रहा है और मेरा प्रोडक्ट प्राइस हो गया फिफ्टी रुपीज़, तो बन के आता है कितना, थर्टी रुपीज़। इसमें से फिर हमको जी एस टी भी पे करना है, राइट। तो G S T market place fee का जो जी एस टी वो तो पंद्रह रुपया है, वो तो वापस मिल जाएगा, कोई इशू नहीं है। इनपुट क्रेडिट में यहाँ पे देख सकते हैं।
बट हम जो सेल कर रहे हैं उसके ऊपर तो जी एस टी लगेगा, तो वन ट्वेंटी नाइन के ऊपर जो जी एस टी लगेगा वो हमको फिर पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो कुल मिला के यहाँ पे आपको दस रुपया फिफ्टीन रुपया ही आपको एक सेल पे मिलेगा। तो इसलिए सेलर को बहुत ही प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है लोअर प्राइस के प्रोडक्ट को सेल करने के लिए। बट अभी का जो ऑप्शन आया है उसमें मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से वो काम करेगा। मान लीजिए ये वाला प्रोडक्ट को एग्जाम्पल लेते हैं, ये प्रोडक्ट सेल हो रहा है वन जीरो नाइन में, one zero nine plus sixty five rupees shipping यहाँ पे जोड़ा जा रहा है। Let's for example ये वन सेवेंटी रुपीज़ में बेचा जा रहा है। तो सेलर्स इस केस में क्या कर सकते हैं, ये जो वन जीरो नाइन रुपीज़ का है इसको आप डबल कर दीजिए, मतलब दो सौ बीस बीस रुपये रख दीजिए इसको, और यहाँ पे minimum order quantity दो रख दीजिए। जब भी कोई सेलर खरीदेंगे तो इसको दो ही पीस में खरीदेंगे, राइट। क्योंकि ऐसे प्रोडक्ट्स जो हैं जैसे मोबाइल होल्डर हो गए, टू ग्रॉसरीज के आइटम्स हो गए, वो वो कोई भी इजीली दो आइटम खरीद लेगा, उसमें कोई हेजिटेट नहीं करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग उस चीज़ का इस्तेमाल करेंगे। एक एग्जांपल मैं दिखाता हूँ लिस्टिंग का। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बॉटिक का एक हेयर ऑयल है, तो यहाँ पे देखिए वन वन नाइन यहाँ पे लिखा हुआ है प्राइस इसका। इसका जो minimum order quantity है ये दो है। जो भी सेलर इसको खरीदेंगे, मान लीजिए मैं इसको ऐड टू कार्ट में डालता हूँ, कार्ट में डालते हैं इसको, आप देखिएगा यहाँ पे डिलीवरी जैसे यहाँ पे दिखा रहा है, और यहाँ पे देखिए प्राइस जो है, एक का प्राइस हमको कितना दिखा रहा था, एक का प्राइस आपको वन वन नाइन पड़ रहा है। यहाँ पे मैं जब बाय करूँगा तो मुझे दो क्वांटिटी लेना पड़ेगा, ये तो ये डबल हो जाएगा। तो यहाँ पे कार्ट में आप देखिएगा, कार्ट में जब ऐड करेंगे हमको तो टू थर्टी एट रुपीज़ बन के आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो मिनिमम ऑर्डर है हमको दो ही देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये प्रोडक्ट खरीदने के लिए जो भी कस्टमर आएंगे तो उनको दो क्वांटिटी मिनिमम यहाँ पे परचेस करना पड़ेगा। तो इसमें क्या होगा, सेलर्स को बहुत फायदा होगा, Settlement वैल्यू भी काफ़ी ज़्यादा मिलेगा। मान लीजिए आप एक सेल करते हैं यहाँ पे एक सौ बीस रुपया में और फ्री शिपिंग आप ऑफर कर रहे हैं, तो वहाँ पे हार्डली बेयरली आपको कोई Settlement मिलेगा या फिर आपको नेगेटिव Settlement भी मिल सकता है, क्योंकि प्रोडक्ट का कॉस्ट भी होगा या आप जी एस टी भी भरेंगे। अगर कस्टमर यहाँ पे दो प्रोडक्ट खरीदता है तो वहाँ पे ईजिली आप फिफ्टी सिक्सटी रुपीज़ बचा सकते हैं। तो इस तरीके से ये काम करने वाला है। अब देखते हैं हम लोग किस तरीके से हम अपने लिस्टिंग के ऊपर minimum order quantity लगा सकते हैं। इससे पहले और एक एग्जांपल हम ले लेते हैं। फॉर एग्जांपल ये वाला एक मसाला का लिस्टिंग हुआ है, तो यहाँ पे देख सकते हैं सिक्सटी रुपीज़ यहाँ पे चार्ज किया जा रहा है और जो शिपिंग चार्ज यहाँ पे देखेंगे सिक्सटी फाइव रुपीज़। तो कोई भी कस्टमर दस बार सोचेगा इसको पेमेंट करने के लिए। यहाँ पे प्रोडक्ट का प्राइस जितना नहीं है आप उतना शिपिंग ले रहे हैं, राइट। तो जाहिर सी बात है इसके ऊपर सेल नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पे वेरिएंट क्रिएट किया गया है दो का, तीन का, चार का, पाँच का। तो जो यहाँ पे रेटिंग आप देख रहे हैं ये ये जो है आपका जो वेरिएंट्स है उसका आया है, ना कि ये सिंगल वाला का, ठीक है। यहाँ पे जैसे कोई भी कस्टमर आएगा तो पहला एक सिंगल वाला तो कभी खरीदेगा नहीं, ठीक है। तो अगर पांच वाला कॉम्बो अगर लेता है तो यहाँ पे फ्री शिपिंग भी मिलेगा उनको और टू फिफ्टी वन रुपीज़ में भी मिल जाएगा, ठीक है। कस्टमर को आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा वैल्यू दिखाएंगे, वैल्यू देंगे तो उतना आपका सेल्स बढ़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप इस तरीके से वेरिएंट अगर क्रिएट कर रहे हैं तो वो वेल एंड गुड है।
तो वो भी अच्छा है, वो भी एक अच्छा स्ट्रैटेजी है। लेकिन इसमें क्या होगा, सिंगल वाला जो लिस्टिंग होगा उसके ऊपर सेल आपका नहीं आएगा। तो अब देखते हैं हम लोग सेल पैनल पे चलते हैं और देखते हैं किस तरीके से हम MinoQ वाला फीचर या फिर ऑप्शन को हम एक्टिवेट कर सकते हैं या फिर देख सकते हैं। तो यहाँ पे सेलर डैशबोर्ड पर चले जाइए, आपको my listing पे जाना है। My listing पे जाइएगा तो यहाँ पे देखिए लिस्टिंग रिकमेंडेशन करके एक आपको शो करेगा, ठीक है। लिस्टिंग रिकमेंडेशन में आप देखिएगा लास्ट में आपको दिख जाएगा minimum order quantity. तो इस केस में एक लिस्टिंग दिखा रहा है, आपके केस में बहुत सारा लिस्टिंग दिखा सकता है। तो ये डिपेंड करता है एलिजिबिलिटी के ऊपर, जो लिस्टिंग आपका एलिजिबल होगा उसी को यहाँ पे दिखाया जाएगा, ठीक है। तो इसके ऊपर आप क्लिक करिएगा, यहाँ पे जो भी आपका लिस्टिंग होगा आप देख सकते हैं यहाँ पे listing price one twenty nine rupees है, जो लिस्टिंग की बात कर रहे थे हम लोग। यहाँ पे मैं कैलकुलेटर अगर ओपन करूँगा, ये वाला कैलकुलेशन हमने ऑलरेडी देख लिया है। इस लिस्टिंग के ऊपर हम एम ओ क्यू लगाएंगे। अब हमको क्या करना है, अब हमको एडिट लिस्टिंग पे चलना है। एडिट कैटलॉग नहीं, एड यहाँ पे एक्शन के नीचे आपको एडिट लिस्टिंग मिल जाएगा। एडिट लिस्टिंग पे जाइए, हमको बेसिकली प्राइसिंग वगैरह चेंज करना है, क्वांटिटी चेंज करना है। तो यहाँ पे हम आ गए हैं, देखिए reduce selling price to one twenty five और below to set minimum order quantity to get higher sales, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो प्राइस हमको करना है वन ट्वेंटी फाइव रखना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे वन ट्वेंटी नाइन पहले हम रखे थे, राइट। अब हम दो बेचेंगे, इस क्वांटिटी को एक सौ पच्चीस रुपये में हम बेचेंगे इसको। अब यहाँ पे देखिए minimum order quantity MinoQ का ऑप्शन दिखा दिया हमको, सिलेक्ट में हमको टू रख देना है, ठीक है। Set minimum order quantity to on up to seventy five more, ठीक है। तो यहाँ पे minimum order quantity हमने टू रख दिया, सेवेंटी फाइव मोर Settlement हमको यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। इस तरीके से आप क्या करेंगे, जो भी लिस्टिंग आपका एलिजिबल होगा सिंपली इसको प्राइस चेंज कर दीजिएगा। प्राइस जो पहले था थोड़ा बहुत एक पाँच सौ रुपया कम कर दीजिएगा। यहाँ पे रिकमेंडेशन ऑलरेडी दिखाएगा आपको, और एम ओ क्यू सेट कर लीजिएगा और सिंपली इसको सबमिट कर दीजिएगा।
अब देखते हैं हम लोग कौन सा वर्टिकल्स यहाँ पे एलिजिबल है, वो सारा लिस्ट हम देखेंगे। और मैंने लिंक दे दिया डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से क्लिक कर लीजिएगा, ये वाला पोस्ट आपको दिख जाएगा। यहाँ पर नीचे जाएंगे तो आपको लिस्ट ऑफ वर्टिकल्स दिख जाएगा, एलिजिबल सेलिंग प्राइस रेंज दिख जाएगा इस वर्टिकल के लिए। जैसे फॉर एग्जांपल एंटी एजिंग का कोई प्रोडक्ट है आपके पास, तो इसका जो एलिजिबल प्राइस रेंज होगा वो जीरो से लेके वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ होगा और एप्लीकेबल सेलिंग प्राइस होगा वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़। इसी तरीके से हर कैटेगरी का जो भी एलिजिबल है ये पूरा लिस्ट आपको दिख जाएगा। यहाँ यहाँ पे प्राइस रेंज भी दिख जाएगा। कुछ Products के लिए जैसे यहाँ पे बेबी शैम्पू हो गया, उसका प्राइस रेंज आपको ज़्यादा मिलेगा टू फोर्टी नाइन। तो मैक्स यहाँ पे जो रेंज दिया गया है टू फोर्टी नाइन का ही रेंज है, उसके ऊपर वाले प्रोडक्ट के ऊपर एम ओ क्यू वाला जो फीचर है वो नहीं आएगा, ठीक है। एंड ये ज़रूरी नहीं है कि सभी लिस्टिंग के ऊपर आपका ये शो करे, तो आप अपने पैनल के ऊपर जैसे हमने डिस्कस किया उसके चेक कर लीजिए my listing वाले सेक्शन में कितना लिस्टिंग के ऊपर दिखा रहा है और फिर आप वहाँ पे फिर ऑप्टेन कर सकते हैं।
तो इस तरीके से आप minimum order quantity वाला फीचर को एक्टिवेट करेंगे या सिलेक्ट करेंगे और काफ़ी अच्छा फीचर है। और अगर ज़्यादा से ज़्यादा लिस्टिंग आपका शो करे, एलिजिबल हो जाए तो काफ़ी अच्छा है। तो let's see. तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए वैल्यूएबल रहा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जरूर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें आगे और भी ऐसे वीडियोस देखने के लिए। That's all for this video. Thank you for watching. Keep selling, keep smiling.
Update रहने के लिए आप नीचे जो टेलीग्राम का ग्रुप दिया गया है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे हम सारा अपडेट्स पोस्ट किया करेंगे। आप जितने भी सेलर्स हैं आप सभी एक दूसरे का जहाँ पे हेल्प कर पाएँ एक दूसरे का, और कोई भी इशू आता है तो हाईलाइट कर पाएँ। वीडियो में अगर आपको थोड़ा भी वैल्यू लगा वीडियो पे, वीडियो को जरूर लाइक करिए और शेयर करिए और चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि आगे आने वाले सारे अपडेट्स आपको मिलते रहें। So that is all for today. Thank you for watching.